नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 9 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, कृष्ण पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि षष्ठी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो धनिष्ठा नक्षत्र शाम पांच बज के दस मिनट तक रहेगा, आगे शतभिषा नक्षत्र है। योग वेधृति है दोपहर बाद तीन बज के पैंतालीस मिनट तक, आगे विषकुंभ योग रहेगा। योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है। करण वनिज है दोपहर बाद चार बज के बाईस मिनट तक, आगे बवकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के बाईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के सत्रह मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े दस से दोपहर बारह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के बावन मिनट से दोपहर बारह बज के अड़तालीस मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह आठ बज के नौ मिनट, फिर सुबह नौ बज के पांच मिनट, फिर दोपहर बारह बज के अड़तालीस मिनट और एक बज के तैंतालीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो उसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा जौ या राई के दाने खाइए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये पूरी प्रक्रिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। ऐसा करेंगे तो दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। जिस कार्य से आप जा रहे थे वो कार्य भी सिद्ध होगा। आज के दिन का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का समय है सुबह साढ़े सात बजे से लेकर सुबह साढ़े दस बजे तक, और फिर दोपहर बारह बज के बीस मिनट से दोपहर दो बजे तक, और फिर शाम पांच बज के पैंतीस मिनट से शाम सवा सात बजे तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है, इनका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। आज की चंद्र राशि दर्शकों कुंभ है, यानी चंद्रमा कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को आर्थिक लाभ संभव है और संतान संबंधित कोई शुभ सूचना मिल सकती है। वृष राशि वालों को कैरियर में दिखेगा स्थायित्व और घर से मिलेगा सपोर्ट। मिथुन राशि वालों को भाग्य से मिलेगा सपोर्ट और आप अपने रुचि के विषयों पर ज्यादा ध्यान देंगे। कर्क राशि वाले स्वास्थ्य का रखे ध्यान, वात विकार, शरीर में दर्द वगैरह आपको परेशान कर सकते हैं आज। सिंह राशि वाले अपने बिजनेस पार्टनर से कुछ विवाद होता देख सकते हैं, तो धैर्य और शांति बनाए रखें। कन्या राशि वाले ननियाल पक्ष होते दिखेंगे लाभान्वित। तुला राशि वाले स्पोर्ट्स और मनोरंजन इंडस्ट्री से जो जुड़े हुए लोग हैं उनको लाभ मिलेगा। वृश्चिक राशि वालों को घर में अशांति का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आज करियर में होगा आपको लाभ।
धनु राशि वालों को किसी बड़े सपोर्ट सिस्टम से भाग्योदय मिलेगा और मकर राशि वालों को आज अपनी वाणी और कम्युनिकेशन स्किल से होगा लाभ। कुंभ राशि के लोग बहुत ही भ्रमित रहेंगे आज और दिन भर ख्याली पुलाव बनाते रहेंगे। मीन राशि वाले आर्थिक मसलों में आज रखें सावधानी, सोच समझ के करें इन्वेस्टमेंट। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक हमारे शास्त्रों में आता है जिसमें जीवन का सार और पुण्य कमाने का मार्ग निहित है। श्लोक इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा कि अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचन द्वयम परोपकारे पुण्याय पापाय पर पीड़नम। छोटी सी बात है, लेकिन इसका अर्थ समझिए कि 18 पुराणों में सार स्वरूप महर्षि वेदव्यास जी ने दो ही विशिष्ट बातें कही है। पहली, परोपकार करना ही पुण्य है और दूसरी, दूसरों को दुख देना ही पाप है। देखिए कितना बड़ा संदेश रहा है हमारी संस्कृति का, हमारे धर्म का। हमने पर पीड़ा को महापाप माना और यही कारण रहा कि सर्वसमर्थ भारतीय राजन्य ने कभी भी संसार में किसी पर अत्याचार नहीं किए। इतिहास गवाह है कि भारत सदाचार ज्ञानग्राह्य रहा है और हमारा जनमानस और हमारे राजन्य वर्ग दोनों धर्म पर अडिग रहे। तो हमारा सामान्य जीवन इन्हीं दो सिद्धांतों के साथ चले, यही हमारा प्रयास रहना चाहिए। यथासंभव सबकी सहायता हमसे हमारी क्षमता के अनुसार होती रहे, कभी किसी की पीड़ा का कारण हम ना बने, यही आज की ज्ञान चर्चा का सार है। दर्शकों, आप करते हैं चर्चा आज के विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के बहुत ही आसानी से समाधान बताएंगे, जिन्हें करके आप अड़चनों को, असफलता को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता और समृद्धि की ओर दृढ़ता से अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सब लोग आज सुबह दही और बर्फी मिलाकर पक्षियों के निमित्त किसी पार्क की दीवार पर रखें। साथ ही दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट से दोपहर दो बज के पांच मिनट के बीच में पाइनएप्पल के जूस से भगवान शिव जी का अभिषेक करें और 27 माला लघु मृत्युंजय ओम होम जूम सह, ओम होम जूम सह का जाप करें। और इसी प्रकार रात्रि में निर्धन महिलाओं को आज आप वस्त्र दान करें तो पूरा वर्ष सुख शांति सुकून से बीतेगा, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, कभी-कभी ऐसा महसूस होने लगता है कि घर में कोई नकारात्मकता है, नेगेटिविटी है, आपस में बैर भाव पनपने लगता है, बात-बात पे छोटे-छोटे इश्यूज पे झगड़े होने लगते हैं, हर कार्य में विघ्न बाधा आती है, कोई मांगलिक शुभ कार्य के विचार भी करते हैं तो अड़चने शुरू हो जाती है। लगता है कि घर पे इष्ट और कुलदेवी देवता की कृपा अब बिल्कुल भी ना रही। ऐसी स्थिति अगर आपके साथ बन रही है तो आज से 27 दिन तक आप एक छोटा सा उपाय करें और इस समस्या से पूरी तरीके से बाहर आएं।
इसके लिए करना यह है कि सूर्यास्त के ठीक बाद यानी गोधूली वेला में आधा किलो कच्चा दूध गौ माता का ले लें, यानी बिना पकाया हुआ दूध हो, उसमें शहद डालें और माता दुर्गा के चित्र के सामने रखें और फिर इस स्तुति का 27 बार पाठ करें। स्तुति ध्यान से समझिएगा, बहुत ही विशेष है। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जानी स्वनेन च प्राच्याम रक्ष प्रतीच्याम च चंडिके रक्ष दक्षिणे ब्राह्मणेनात्म शूलस्य उत्तरस्याम तथेश्वरी। इस स्तुति का आप पाठ करें और उसके बाद में इस दूध से छत के सबसे ऊपरी भाग से शुरू करते हुए आप छींटे दें और छींटे देते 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 आप नीचे आएं और फिर सभी कमरों में छींटे दें, अंत में घर के बाहर तक ले जाएं और फिर मुख्य द्वार पे इस दूध की कार लगा दें, यानी एक लाइन सी खींच दें। 27 दिन तक इस उपाय को अगर आप कर लेंगे, घर की सारी नेगेटिविटी, नकारात्मकता, हर प्रकार का दोष, चाहे वो दृष्टि दोष हो, परकृत दोष हो या कोई भी समस्या हो, पूरी तरीके से समाप्त होगी। एक दिव्यता का आगमन, एक सुरक्षा चक्र का आगमन आपके घर में होगा और आपके पितृ, आपके देवी देवता, आपके कुल देवी देवता भी पुष्ट होंगे और आपकी अमोघ रक्षा होगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं। आप करके देखिए, पूरा पूरा लाभ होगा। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों की बहुत दिनों से कोई मनोकामना है कि वो अपना घर खरीदें या फिर भूमि भूखंड खरीदें, लेकिन योग नहीं बन रहे हैं, तो वो सभी लोग आज शाम आठ बज के पंद्रह मिनट से एक मंत्र अनुष्ठान प्रारंभ करें। इसके लिए सबसे पहले आप भगवान विष्णु जी के मंदिर जाएं, पीले रंग की एक ध्वजा, पीले और लाल पुष्पों की माला, केसर का इत्र, केसर या चंदन की धूप अर्पित करें और अपनी मनोकामना उनसे कह दें। फिर घर आकर इस बहुत ही विशेष मंत्र की तीन माला का जाप भगवान वराह का ध्यान करते हुए आरंभ करें। जो भगवान वराह भगवान विष्णु जी का अवतार हैं, उनका ध्यान करें और फिर इस मंत्र का जाप करें। मंत्र ध्यान से समझिएगा। ओम नमो भगवते वराह रूपाय भूर्भुवः स्वः पतये भूपतित्व में देहि ददापय स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं। ओम नमो भगवते वराह रूपाय भूर्भुवः स्वः पतये भूपतित्व में देहि ददापय स्वाहा। दर्शकों, चार महीने में आपकी मनोकामना सिद्धि होने का एक मार्ग बन जाएगा और आपको कहीं ना कहीं से ऐसे सोर्सेज मिल जाएंगे कि आप मनोनुकूल अपना भूखंड या फिर अपना मकान ले सकें। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से भी बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामना भी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक चमन भाई की सूरत से। तेरह जुलाई उन्नीस सौ नब्बे का इनका जन्म है। पांच बज के पैंतीस मिनट शाम का सूरत में प्रश्न किया है, विवाह का योग कब है, होते होते रिश्ते टूट जाते हैं। देखिए चमन भाई, आपके सप्तम भाव यानी विवाह भाव में सूर्य बैठे हैं जिन पर शनि की सीधी दृष्टि है और सप्तम के मालिक बुध आठवें भाव में जाकर अस्त हैं और केतु से पीड़ित हैं। तो ऐसे में यही फल हुआ करता है कि विवाह में विलंब भी होता है और होते होते रिश्ते भी टूट जाते हैं।
इस स्थिति से निकलने के लिए शनि की शांति करवाइए और गुरु और बुध के साथ साथ गुना जाप करवाकर गले में एक पुखराज पहन लीजिए और नित्य आप विष्णु सहस्त्र नाम का एक पाठ और दुर्गा बत्तीस नाम के पाठ यथाशक्ति किया कीजिए। आपके विवाह का योग अभी भी चल रहा है। आप ये उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से अड़चने भी हट जाएगी और विवाह भी हो जाएगा। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक कृष्णा यादव जी की खेतरी से। 25 अक्टूबर 1999 का इनका जन्म है, सुबह नौ बज के तीन मिनट खेतड़ी। और इन्होंने प्रश्न किया है, नौकरी किस क्षेत्र में और कब लगेगी? कृष्णा जी, आप बीएड कर लीजिए, शिक्षा विभाग की तैयारी कीजिए, नौकरी आपकी बहुत दूर लगेगी, यानी जन्म स्थान से बहुत दूर, तीन चार सौ किलोमीटर कम से कम जन्म स्थान से हो, ऐसी जगह लगेगी। आपके कर्म भाव के अधिपति सूर्य नीच राशि में बैठे हैं, तो आप नित्य पांच पाठ आदित्य हृदय स्त्रोत का कीजिए, सूर्य के सात गुना जाप अवश्य करवाइए, इससे आपकी नौकरी भी लगना तय हो जाएगी और आपको कोई अड़चन भी नहीं आएगी। आपकी नौकरी लगने का जो योग है वो अक्टूबर सन 2024 से अगस्त सन 2025 के मध्य है। आप ये उपाय करें, बीएड कीजिए और शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास कीजिए, आपकी नौकरी लग जाएगी। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के बहुत ही विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो सत्संग हमने किया, ज्ञान चर्चा हमने की, उसे अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को सुखी, समृद्ध और धीरे धीरे भगवत में, ईश्वर में बनाएंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं news18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें, डिवाइन गाइडेंस लेते हैं जिससे हम आज के दिन को और भी बेहतरीन और खूबसूरत बना सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग आपके लिए रहने वाली है उसका उदाहरण आपको देती हूं कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो 1 और 7 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 8। और आज की तारीख है 9 जून 2023 और आज की जो तारीख है नंबर 9, उसके स्वामी हैं मंगल। मंगल बहुत पावरफुल एनर्जी है, बहुत पावरफुल प्लैनेट हैं और इतनी ज्यादा हाई एनर्जी वाले प्लैनेट हैं कि बहुत सारी चीजों को, यहाँ तक कि हमारे मूड स्विंग्स को, हमारे कार्य को, हमारे व्यवहार को, स्पेशली हमारे रक्त और मज्जा को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं।
इसीलिए तो कहा जाता है कि जिनका मंगल बहुत स्ट्रांग होता है, यानी कि मांगलिक होते हैं, कुछ लोग डबल मांगलिक होते हैं, वो बहुत ज्यादा जो है वो क्रोध वाले होते हैं, बहुत ज्यादा हाइपर हो जाते हैं बहुत जल्दी। तो ऐसे में इस जो एनर्जी, देखिए कोई भी चीज खराब नहीं है, this is not actually negative, बल्कि आपके पास कहते हैं ना, जिस फोन में केवल सौ बैट-, सौ परसेंट बैटरी की जरूरत है, वहां पर जो है एक बैटरी और मिल गई, तो आपको डबल बैटरीज मिली हुई हैं। That means clearly कि आपकी एनर्जीज बहुत हाई हैं। ऐसे में जो जातक हैं, जो कि मांगलिक हैं, जिनकी एनर्जीज बहुत हाई हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है उनकी ऊर्जाओं को सही दिशा में लगाना। अगर आपको लगता है कि आपकी लाइफ में एनर्जी की कमी है, तो सिंपली क्या करना है आपको, आपको हनुमान जी की उपासना करनी है। हनुमान जी बहुत पावरफुल एनर्जी हैं, बहुत पावरफुल ऊर्जा है और ऐसा कहा गया है कि हनुमान जी तो आज कलयुग में भी जीवित हैं। तो हनुमान जी की जो एनर्जी है वो बहुत पावरफुल होती है और हमारी लाइफ में एनर्जी प्रदान करने में सक्षम होती है। साथ ही साथ अगर हम दुर्गा की उपासना करते हैं, यानी कि साक्षात शक्ति की उपासना करते हैं, तो उससे भी हमारी एनर्जीज हाई होती हैं। और जिस प्रकार की हमारी ऊर्जाएं होंगी, ठीक उसी प्रकार की परिस्थितियां हमारे चारों तरफ डेवलप होंगी। क्लियर सी बात है, जो हम पास्ट लाइफ में करके आए हैं वो तो हमें मिलना ही मिलना है, स्वाभाविक सी बात है। लेकिन इस बर्थ में भी जो परिस्थिति ऑलरेडी हमारे आसपास आई है उसके प्रति हम किस प्रकार से रिएक्शन देंगे, उससे किस प्रकार से ओवरकम करेंगे, हमारी प्लानिंग क्या होगी, वो हमें इस जन्म में डिसाइड करना होता है। तो अगर आप माँ भगवती की और हनुमान जी की उपासना करते हैं तो यकीन मानिए आपकी जिंदगी में कब कहां कौन सी ऊर्जा की आवश्यकता है, उनको पता है कि आपको क्या देना है। आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए कैसा गुजरने वाला है हमारा आज का दिन, हमें क्या गाइडेंस दी जा रही है आज 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, क्रिएशन का कार्ड है, आपको आज याद दिलाया जा रहा है। एक्चुअली में जो आपकी सन का जो आपका, अ, मूलांक एक के, क्योंकि स्वामी सूर्य हैं और आज बहुत पावरफुल एनर्जीज वैसे भी हैं, सन एनर्जीज वैसे ही बहुत पावरफुल होती हैं, यूनिवर्स की इंपॉर्टेंट ऊर्जाओं में से एक है सूर्य ऊर्जा। तो आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की एनर्जीज आपकी बहुत हाई हैं। ऐसे में जो भी कुछ आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो भी कुछ आपके गोल्स हैं, लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप आज के दिन आगे बढ़ सकते हैं। जो भी आप आज के दिन सोच रहे हैं उसे अवश्य ही क्रिएट कर पाएंगे। और आपके जो अपने विचार हैं आज इतने पावरफुल हैं कि बहुत कुछ क्रिएट किया जा सकता है आपकी जिंदगी। अगर आपको लगता है अगर आप बेरोजगार हैं तो अगर आपका विजुअलाइजेशन प्रॉपर है तो कहीं ना कहीं आपको जल्द ही जॉब अवश्य मिलेगी अगर आपने आज की ऊर्जाओं का सदुपयोग किया। और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि संकल्प लेके, संकल्प में बहुत शक्ति होती है, हमारी मैनिफेस्टेशन संकल्प के ऊपर काम करते हैं। अगर आप संकल्प लेके किसी भी कार्य को करने में लगेंगे, पैशन के साथ लगेंगे, अवश्य ही प्राप्त कर सकते हैं।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, सेंचुरी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन थोड़ा सा आपको शांति बनाए रखना जरूरी है। और ये शांति केवल बाहरी तौर पर नहीं बल्कि भीतर से भी आपको अपनी अंतरात्मा के साथ, अपनी हायर सेल्फ के साथ एक कनेक्शन आज मेंटेन करना है और आपको अपने आप को रिन्यू करना है। आपको अगर लगता है कि बहुत सारी आलोचना की वजह से आप बहुत ज्यादा प्रेस हो गए हैं, दब गए हैं, सप्रेशन हो गया है, आप अपने टैलेंट का पूरा उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, तो आज के दिन आपको क्या कहा जा रहा है कि जो भी कुछ है उसको आज आपको रिलीज करना है। जो भी कोई नेगेटिविटी, जो भी कोई एक सर्कमस्टांसेस आपको रोक रहे हैं आगे बढ़ने से, आपकी करियर में, आपकी जिंदगी में, आज के दिन विशेष तौर पर आपको उसको ड्रॉप करना ही होगा। जितना ज्यादा डिटैचमेंट के साथ आप रहेंगे, जितना ज्यादा अपने आप को रिन्यू करेंगे, अपने ऊपर काम करेंगे। एक उदाहरण के तौर पर अगर आप मान लीजिए किसी पर्टिकुलर आप जॉब में जाना चाहते हैं या आपने ज्वाइन किया है और वहां पर जो है जॉब की डिमांड जो है वो और हायर स्टडीज है, तो जॉब पे रहते हुए आप कुछ नई चीजों को सीख सकते हैं, कुछ नए कोर्सेज आप ज्वाइन साथ के साथ कर सकते हैं अपनी इंटेलिजेंसी को, अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए। तो कुल मिला के आज आपको अपने आप को रिन्यू करना होगा, आज आपको अपने आप को और ज्यादा अपडेट करना होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, हीलिंग का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको स्वास्थ्य लाभ होगा। आज के दिन किसी प्रकार की अगर अटकी हुई कोई ऊर्जा है, आपका कोई काम अटका हुआ है, कहीं धन अटका हुआ है, तो आज के दिन ये सभी धीरे-धीरे रिलीज हो सकते हैं। आपको सहायता मिल सकती है आपके मित्रों की या गवर्नमेंट की तरफ से या किसी भी प्रकार के आपको आ, कोई भी व्यक्ति ऐसा आपकी लाइफ में आ जा सकता है जो आपकी हेल्प करेगा इन चीजों को आगे बढ़ाने में, ब्लॉकेजेस को रिमूव करने में, आपका कार्य बनाने में आपकी सहायता कर सकते हैं। तो आज के दिन आपको क्या करना होगा, आज के दिन आपको ऐसे लोगों की भी हेल्प करने के लिए खुद को आगे आना पड़ेगा जिनको कि आपकी जरूरत है, क्योंकि हो सकता है कि आज आपसे लोग सलाह लेने भी आए अपने किसी कार्य के लिए और आप अगर उनकी सहायता करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं, तो यकीन मानिए कि जब आपको आवश्यकता होती होगी तो डिवाइन आपकी हेल्प जरूर करेंगे। तो कुल मिला के आज का दिन जो है वो हीलिंग का है। फिर आप चाहे दूसरों की हीलिंग करें या आपको किसी से मदद और हीलिंग मिले, आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें हमारे परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, स्ट्रेंथ का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि बहुत ज्यादा ना आपको अपने कॉन्फिडेंस को डाउन नहीं करना है। आप बहुत ज्यादा जो है जल्दी डिप्रेसिव स्टेट में चले जाते हैं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। अपने ऊपर भरोसा रखिए, अपने टैलेंट पर भरोसा रखिए, अपनी पावर पे भरोसा रखिए। जो भी आप पूजा पाठ ध्यान आराधना करते हैं उन पर भरोसा रखिए। जो भी कोई काम आप करना चाहते हैं आपको बिल्कुल आज आगे बढ़कर करना चाहिए। अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं आज आपकी जिंदगी में, उसको तुरंत ग्रैब करिए। बिल्कुल भी आज के दिन आलस्य नहीं करना है, बल्कि अपनी पावर को समझना है और आगे बढ़ना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है, डेस्टिनी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आपका जो लाइफ पर्पस है, आपका जो करियर है, उस पर आज आपको फोकस करना चाहिए। बहुत ज़्यादा आपका जो ध्यान है वो हो सकता है भटक रहा है आपके लक्ष्य से, तो डिवाइन आपको याद दिलाना चाहते हैं कि भटकाव सही नहीं है, बल्कि जीवन में जो प्राप्त करना चाहते हैं, जो हासिल करना चाहते हैं, विशेष तौर पर ये बात उन लोगों के लिए है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या स्टूडेंट्स हैं, अपने करियर के लिए सोच रहे हैं आगे बढ़ने की। तो डिवाइन आपसे कह रहा है कि आप मार्ग से भटक रहे हैं, आपका फोकस आउट हो रहा है। जो लक्ष्य आप प्राप्त करना चाहते हैं अपने आप को केवल वहां फोकस करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमको कहा जा रहा है, हीलिंग का कार्ड है। देखिए कार्ड जो है आज फिर से रिपीट हुआ है और आपको कहा जा रहा है आज का जो दिन है वो हीलिंग का है। ये हीलिंग जो है वो हर तरह की हो सकती है, आपके स्वास्थ्य को लेके हो सकती है, धन को लेके हो सकती है, आपके करियर या रिलेशनशिप के लिए भी हो सकती है। तो कहीं ना कहीं आज आप पहले से बेहतर महसूस करेंगे। अगर आपके कहीं कार्य अटके हुए होंगे तो वो भी धीरे-धीरे जो है आपके जो ब्लॉकेज है वो रिमूव होना शुरू हो जाएंगे। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आज के दिन चीजें बन रही हैं, धीरे-धीरे आगे बढ़ रही हैं। हड़बड़ी ना करें, जो गति चल रही है उसी को एक्सेप्ट करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है, हैप्पीनेस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि छोटी-छोटी चीजों में खुशियों को आपको तलाश करना चाहिए। बहुत बड़ा आप पाना चाहते हैं, महत्वाकांक्षाएं भी आपकी बहुत हैं, लेकिन डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं कि अभी बहुत बड़ी महत्वाकांक्षाओं के रखने से सफलता नहीं मिलेगी। अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा आप डिप्रेसिव स्टेट में आ रहे हैं या आपको फ्रस्ट्रेशन हो रहा है क्योंकि जो चीज़ें आप चाहते हैं, जिस तरह से आप चाहते हैं वैसी प्राप्त नहीं हो रही हैं, तो आपको क्या कहा जा रहा है, That is all because कि जो हैप्पीनेस है, जो खुशियां हैं, वो आपने ना अपनी इन एक्सपेक्टेशंस को दे रखी हैं, लोगों को बांट रखी हैं। डिवाइन आपको कह रहे हैं अपनी खुशियों की चाबी अपने पास ले आइए। कोई कार्य होता है नहीं होता है, उसका डिवाइन टाइमिंग है, तब हो जाएगा। उसकी वजह से आपकी खुशियां प्रभावित नहीं होनी चाहिए। तो हर छोटी-छोटी चीज में आज आप खुश होने की कोशिश करें, क्योंकि जब आप खुश होंगे आपकी ऊर्जाएं बढ़ेंगी, डिवाइनली आपकी एनर्जीज जो हैं वो स्ट्रांग होंगी, वो फैलेंगी। और जब हमारी ऊर्जाएं मजबूत होती हैं, वो डिवाइनली बढ़ती हैं आगे, तो उसी तरह की अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो हमारी जिंदगी में आती हैं। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जून 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है साइकिल्स का कार्ड है। आज के दिन आपकी जो एनर्जीज हैं वो थोड़ा अप डाउन स्टेट में रहने वाली हैं। अचानक से आप बहुत अच्छा फील करेंगे, काम एकदम बनने लगेगा। अचानक से आप बहुत डाउन फील करेंगे और काम भी जो है धीरे धीरे स्लो होगा। फिर शाम होते होते आपका काम जो है बढ़ेगा। तो कुल मिला के आज जो भी कुछ हो रहा है, this is a part of life, this is a cycle of life. तो एकदम नॉर्मल दिन है, एज यूजुअल दिन है। आप जैसा चल रहा है आप आज के दिन को वैसा ही चलने दें। कोई विशेष बात नहीं कही गई है, केवल और केवल इतना है कि जैसी एनर्जीज हैं आपको वैसा ही रिएक्शन देना चाहिए। समय और परिस्थिति के अनुसार, ऊर्जाओं के अनुसार आपको अपने आप को ढाल लेना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज की तारीख भी है 9 और मूलांक भी है 9 और हमें गाइड किया जा रहा है ग्रेटिट्यूड का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आज के दिन आप बा-, काफी कुछ प्राप्त करने वाले हैं। हो सकता है कि अटका हुआ जो धन है वो आपको मिल जाए। हो सकता है कि कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको प्राप्त हो जो कि आप काफी दिन से जिसका इंतजार कर रहे थे। तो डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं कि आपको ग्रेटिट्यूड यानी कि आभार व्यक्त करते हुए भाव में रहना है। यहाँ तक कि आपको एक गाइडेंस मुझे आ रही है आपको कहने के लिए स्पेशली कि आपके पेरेंट्स का आभार आज आपको व्यक्त करना है। आज आपको अपने मित्रों का, हर उस व्यक्ति का जिन्होंने आपके बुरे समय पे जो आपके साथ खड़े रहे, जिन्होंने आपकी सहायता करी, अगर वो आपके सामने है तो भी ठीक, अगर आपके साथ कांटेक्ट में नहीं है तो भी आप ब्रह्मांड की ओर देखते हुए, परमात्मा की ओर देखते हुए ये धन्यवाद आज के दिन आप अवश्य ही प्रकट करें, क्योंकि यही धन्यवाद, यही ग्रेटिट्यूड का भाव आपके जिंदगी में कोई एक मिरेकल आज लेके आ सकता है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। आप सभी हमारे कार्यक्रम को जो प्रेम और स्नेह देते हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।